दोस्तों, क्या आपको पता है कि बिना सीमेंट के ताजमहल कैसे बनाया गया? जबकि आज तक तो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स और पुल वगैरह सीमेंट से ही बनते हैं और सौ सालों तक खड़े रहते हैं, लेकिन ताजमहल तो बिना सीमेंट के बनाया गया है, तो फिर कैसे वह करीब साढ़े तीन सौ सालों से इतनी मजबूती से खड़ा है? फिर चाहे कितना ही बड़ा भूचाल आ जाए, चाहे कोई भी नेचुरल डिजास्टर आ जाए, ताजमहल वहीं का वहीं खड़ा है। आखिर कैसे? और क्या आपको पता है कि उस समय ताजमहल कितने रुपए में बनाया गया होगा, क्यों ताजमहल को यमुना नदी के किनारे बनाया गया, और साथ में आप ये भी जानोगे कि क्यों ताजमहल में आज तक लाइट नहीं लगाई गई। बस आप वीडियो के लास्ट तक हमारे साथ बने रहिए और नए यूजर्स इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, हर साल लाखों की संख्या में लोग इस अजूबे को देखने आते हैं। आपको इसकी हिस्ट्री का तो पता ही होगा कि कैसे शाहजहां ने अपनी बेगम मुमताज के लिए इतना बड़ा मॉन्यूमेंट खड़ा कर डाला, क्योंकि उन्होंने अपने प्यार को मुमताज की मौत के बाद एक्सप्रेस किया था। लेकिन दोस्तों, ये बिना सीमेंट के आखिर इतना बड़ा मॉन्यूमेंट खड़ा कैसे हो गया, जबकि सीमेंट का आविष्कार अठारह सौ चौबीस में एस्प्रिन नाम के एक इंटेलिजेंट इंसान ने किया था, जो कि इंग्लैंड में रहते थे और इन्होंने ही दुनिया का सबसे पहला सीमेंट का कंपनी बनाया जिसका नाम था पोर्टलैंड सीमेंट। और ताजमहल का कंस्ट्रक्शन सोलह सौ इकतीस में शुरू हुआ और सोलह सौ अड़तालीस में जाकर खत्म हुआ,
लेकिन बिना सीमेंट के ही यह खड़ा हो चुका था, जिसे आज तक एक भी खरोंच नहीं आई। दरअसल सीमेंट के इन्वेंशन से पहले आर्किटेक्ट एक खास तरह के पेस्ट का इस्तेमाल करते थे जिसमें बहुत अजीब अजीब चीजें होती थी। और अगर ताजमहल के कंस्ट्रक्शन की बात करें तो इसमें बहुत सारे सेमी प्रेशियस स्टोन्स जैसे कि एक की इनवाइट, फिरोजा प्लस वार्ड, मूंगा, सुलामनी, लिसुनिया, तामरा, ये सब पत्थर यूज होते थे जो कि बहुत ही रेयर स्टोन थे। और यह उस समय Russia, Rajasthan, Uzbekistan, Iran, Israel, इन सब तरह के दुनिया भर के अलग अलग देशों से मंगाए गए थे। इसमें कुछ अल्ट्रा रेयर स्टोन भी यूज हुए थे जैसे कि तिलाई, पाई, जहार, अजूबा, नकुर, जो कि इतने रेयर है कि पता नहीं शाहजहां ने इन्हें कैसे अरेंज किया होगा, लेकिन जो भी उन्होंने किया वो तो एक काबिले तारीफ है। और तो और जो सीक्रेट पेस्ट ताजमहल को बनाने में इस्तेमाल होता था उसमें गुड़, बताशा, बेलगिरी का पानी जैसी और भी बहुत सारी चीजों को डालकर पेस्ट बनाया जाता था और यह पेस्ट सीमेंट जितना ही स्ट्रांग होता था। दोस्तों, जहां बुर्ज खलीफा की नींव बड़े बड़े स्टील के पाइप से रखी गई, वही ताजमहल की नींव लकड़ियों से रखी गई थी। अब आपका ये तो नहीं सोच रहे थे कि भला लकड़ी की नींव तीन सौ सत्तर साल से कैसे चल रही है। दरअसल इसमें सबसे बड़ा रोल यमुना नदी का है। यमुना सिर्फ ताजमहल को अच्छा व्यू ही नहीं देती, बल्कि अगर यमुना नदी ना रहे तो ताजमहल गिर भी सकता है। इसमें होता यह है कि पहले के इंटेलिजेंट लोगों ने इसमें ऐसी लकड़ी का इस्तेमाल किया जिसमें चाहे जितना भी पानी लगता रहे वो लकड़ियां उतनी ही मजबूत होती चली जाएगी, वरना बाकी लकड़ियां नमी की वजह से तो खराब हो जाती है। और यही वजह है कि ताजमहल के खड़ा रहने में यमुना नदी का बहुत बड़ा हाथ है और अगर यमुना नदी सूख गई तो ताजमहल भी उसके बिना खड़ा नहीं रह पाएगा। अब दोस्तों, आपने देखा होगा कि ताजमहल के आसपास के चारों में मीनार एक दूसरे से परपेंडिकुलर खड़े नहीं है, मतलब ये कि वो स्ट्रेट नहीं खड़े हैं, और ऐसा भी जानबूझकर किया गया था। दरअसल ऐसा इसलिए किया गया कि अगर कभी जोर का भूकंप आता भी है तो वह चारों मीनार ताजमहल से दूर गिर जाए और इस तरह भूकंप के झटके ताजमहल तक पहुंचने से पहले इन मीनारों में ही ऑब्जर्व हो जाए और इस तरह इस पर भूकंप का भी कोई असर नहीं होगा और वह सुरक्षित बच जाएगी। अब दोस्तों बात करते हैं कि ताजमहल को आखिर उस समय बनाने में कितना खर्चा आया होगा। कि आप जानते हैं कि उस समय एक रुपए की कीमत भी बहुत ज्यादा होती थी।
और अगर इन्फ्लेशन के हिसाब से देखें तो आज ताजमहल की कॉस्ट आती है अप्रॉक्स एक से लेकर दो बिलियन डॉलर्स, यानी करीब आठ हजार करोड़ से लेकर दस हजार करोड़ तक इस मॉन्यूमेंट को बनाने में खर्चा हुआ है। अब दोस्तों, ताजमहल में लाइट क्यों नहीं लगाई गई, क्या आप जानते हैं? दरअसल ताजमहल का सफेद रंग लाइट को सबसे ज्यादा रिफ्लेक्ट करता है और इसीलिए अगर रात के समय ताजमहल पर लाइट लगा दी गई तो ताजमहल के पत्थर लाइट को रिफ्लेक्ट करेंगे और साथ ही उन्हें ताजमहल भी काफी ज्यादा चमकेगा, जिससे आसपास के कीड़े मकोड़े उस पर आकर चिपकेंगे और ताजमहल के पत्थर को भी नुकसान पहुंचाएंगे। और यही वजह है कि आज तक ताजमहल पर लाइट नहीं लगी। दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।